हलो दोस्तो मैं हूँ मुदीम खान और आप देख रहे हैं मुदीमेक्स पीजन जी हैं दोस्तो आज बहुत दिनों भाद मैं अपने दोस्त फाजिल भाई के घर आ गया हूं इनकी लॉट पे आ गया हूं इनकी बहुत रही थी मुझे तो आज इनके पास कुछ अच्छे नए क कबूतर हैं तो हम आज आज आण को कौण का कराएंगे तो दोस्तों देरें ना करते हूं चलिए वीडियो को स्टाट करते हैं और देखते हां अच्छ जव Ini real good कैभंगे घर निखाना है तो फाजी वाई हाज आज आप हमें कौन कौन से कभूत दिखाएंगे हैं करूड को आपको अभे जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना है ललसर या कभूतर का जोड़ दिखाएंगे पिलंके अचा पिलंके ललसरे पीली आग में जी अच्छा तो होती अच्छे कभूतर हैं तीनों आपको जोड़ दिखाएंगे अच्छा तो वीवर्स सुन सकते हैं हमारे फ कोलते हुए मैं ओवर्विव दिखा देता हूँ आपको लॉफ्ट का ये नीचे जमीन में लॉफ्ट है फादिल भाई की जिससे इनके कभूतर बहुत ज्यादा है रहते हैं जमीन के कभूतर क्योंकि उनका हाजमा ठीक रहता है मिट्टी विट्टी खाते रहते हैं तो आप देख सकते हैं कि इनों इधर खुला जाल भी बना रखा है ताकि कभूतर यहां आराम से अपने जाली में बंद होने के बाद भी थोड़ा सा खुला महसूस करें और नीचे ये सब इनके देखे बैठने के अंज़ाम ये सब सिराजी विराजी के सारे जोड़ बैठे हुए ह ये हमारे फाजिल भाई कभूतर निकालते हुए तो दोस्तों देख सकते हैं पहला पेड़ लेकर आगा है हमारे फाजिल भाई पहले जोड़ से आपको मिलाने वाले हैं रुबुरू करवाने वाले हैं तो फाजिल भाई कौन से कभूतर हैं ये ये ललसरे कभूतर हैं अच मेल or कौन सा मेल है यह नर है अच्छा तो पहले आप मादा का शौक करा देजिए लाए नर को हम थाम लेते हैं आप विवर्स को अच्छे से शौक करा दें मादा का यह देख सकते हैं विवर्स यह मादा है पीली अच्छी कबुतरी है अच्छा अच्छा परो का शौक करा देंगा हमारे फादिल बाई देखिए पर कितने अच्छे देखिए इसके पर है एंड तक देख लीजिए आप शेट पड़ा हुआ है अच्छा दूसरे तरफ का आप वाजू दिखा देखिए और पूछ दिखा देखिए फा पंजे दिखा दीजिए यह देखिए दूनों में कड़ी पड़ी हुई है अच्छे पंजे इसके देख सकते हैं फादिल बाई छोड़ के दिखा दीजिए जरा देख सकते हैं वीवर्स कितनी घजब की फीमेल है यह कितनी घजब का यह नर है इसकी आग देखिए आग का श यह देख़ ब fazlas Ila a galatiya को फिर जो नियरा है इता हिए इसके बाइव को रिखा कियो इन जो पुछु के नदेगि को शाब को कराओी जबादर तो दूस्तो देख सकते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं फादिल भाई हमारा दूसरा पेर लेके आये हैं तो फादिल भाई ये कौन से कबुतर हैं? ये जाक है मदरासी जाक होते हैं आज चे होश के बहुत अच्छे होते हैं खेंगे भी अच्छे अच्छे होते हैं ऐसे जोड़ लगा हुआ है कहा उच्छा पहले माधा को शॉक करा दीजे वीवर्स पो हमारे लाईये नर को अपनगा लेते हैं तो वीवर्स देख सकते हैं मादा का शौक करा रहा है हमारे फाजिल बहीं आपको जाख मादा है यह पीली आक में मदरासी फीमेल आप्टे में सकते हैं नहीं बहुत इच्छी अच्छी बढली है चार 25 गृंटे बाद मेरे हो बैठ की बिना गुली गया बच्चे बढ़ा रहे तो बच्चे भी जी कि उपन्जे दिखा दीजे इसके यह देगे विवर्स पंजे देगे كितने ख़्जब के पंजे हैं कड़ी पढ़ी भीए दोनो पंजों में काले ना फूर्ट किसके काले हैं छोड़ के दिखा दीजे फासल बाई यह देखे विवर्स कितनी अच्छी कटकारी की female है आप देख सकते हैं चलिषक के गांबे काश्क करा लेते हैं तो इसके नर ठॉड़क कर लीजिए इसके और का शौक कराते है हमारे धाजल वाई कि अभजब का इसकी आख है फीली आख में नर है मेमेले हैं यह जा अभी अक्षा कपूतर है असगम तीन गहंटे मेरे वाँ उड़ा लगा तार और जब पहली बार उठके गया था तो दो गहंटे बाद अपने आप या बन जाली बैठाता के अच्छा एक एक डेड़ कली बच्चा होता दो दो कली जब बैठाता के अपने आप अच्छा अब परो का शौक करा दीजी वाजिल यह देख सकते हैं वीवर्ष मेल के पर आप शौक कर लें पूच का शौक करा दीजी वाजिल बैए यह देखें पूच तो अभी सब कुरिश पे हैं कबुतर सब कुरिश पे कबुतर हैं इस टाइम सब अपने कबुतर पर जाड़के नहीं निकालना है पंजी देख लीजी जामनी कलर के पंजे हैं देख सकते हैं छोड़के दिखा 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 दिए देख सकते हैं वीवर्ष कितने घजब का नर है यह जाख मदरासी देखिए यह चारो कबुतर एक साथ हैं तो चलिए दोस्तों एक और जो लास पेर बचा है उसका भी हम लोग शौक कर लेते है दोस्तों देख सकते हैं यह तीसरा पेर हमारे फादिल भाई लेकर आँगा और इसकी क्कौलिटी इसके नाम आपको हमारे फादिल बाई बताएंगे तो फाजर बाई कौन से कभूतर हैं यह हमारे गजरे के जोड़ के बच्चे हैं अच्छा अब एक एक अच्छे होगे हैं और मोती चूर हैं इसका मैं आप एक बार जोड़ वीडियो में दिखा भी चुका हूं जो पिछली वीडियो है जी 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 तो उन्हीं पेर के बच्च तो अब हम आपको ऐसी यह बच्चों का शौक करा देते हैं क्योंकि यह निकले होगे घर के इनके बच्चे हैं यह देखिए यह कली बच्चे हुए देखिए आगवे पूरी साफ नहीं है इनकी छोटे ही हैं यह बादू दिखा दीजी ज़रा सब एक सकते हैं यह सब गर के निकले हों एक बच्चे हैं इसके फजल भाई के छोड़ के दिखा दीजी आइस की पूरे बच्चे हैं पूरी साफ नहीं होई यह और अभी साफ हो रही हैं तो इसको खोड़के दिखा दें हमारे विवउर्स और देख सकते हैं इसकी बेर अच्छे लम्बे चौड़े बच्चे हैं ये सारे कबूतर जो छे कबूतर हमने आपको दिखाए है वो देखी एक कबूतर ये बैठा हुआ है और पाच कबूतर ये बैठे हुआ है आप देख सकते हैं विवर्स फाजल भाही है कि लॉट पे हमने छे कबूतरों का आपको आज शौक कराया है अच्छा ये देख सकते हैं ये फाजल भाही ने उड़ा कर दिखाया है जहां पर ये बैठते हैं ये देखिए तारों पर बैठते हैं माशाला से आमेजिंग आप देख सकते हैं विवर्स चार कबूतर ये है और ये दो छोटे बच्चे हैं अभी तो दोस्तो आपने देखा ये आप समझ सकें कौन सी लौट का हमको पार्ट देखना है तो ये एपिसोड 3 है फाजिल भाई की लौट का और आज के कभूतर हमने आपको दिखाए कभूतर कैसे लगे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा ऐसी इंट्रस्टिंग वीडियो हमारे चैनल पर आती रहती ह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें कमेंट करें और मेरे इस चैनल को सब्साराइब करना मत बुलिएगा ताकि मैं और अच्छी रची आपको वीडियो बनाकर दिखा सकूँ तब तक के लिए बाईबाए आफिश अस्सलाम आप लेको